हेलो my dear friend, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Pathmaker में। मेरा नाम है सौरभ और दोस्तों सुबह के नौ बज चुके समय हो चुका है हमारी gk BOOSTUP सीरीज का। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। पहला क्वेश्चन हमारे सामने, निम्न से किसके द्वारा मानव त्वचा को रंग प्रदान किया जाता है? मतलब कि दोस्तों एक पिगमेंट होता है हमारी बॉडी में जिसके द्वारा हमारी जो बॉडी होती है उसको कलर दिया जाता है। तो दोस्तों हमारे पास चार ऑप्शन, मिलेनिन, एडेनोसाइनिन, गुआनिन या फिर थैमिन। इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन ए मिलेनिन, जिसके द्वारा हमारी जो बॉडी होती है उसको कलर प्रोवाइड किया जाता है। ठीक है, आपने देखा होगा दोस्तों कोई, कोई व्यक्ति गोरा होता है, कोई काला होता है, कोई सांवला होता है, तो ये जो कलर का डिफरेंस आता है वो मेलानिन के कारण ही होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दो की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से किसी अनुवांशिकी का जनक कहा जाता है? हमारे पास चार ऑप्शन दोस्तों, अरस्तु, डार्विन, ग्रेगर मेंडल या फिर लेवोजियर। देखिए दोस्तों अनुवांशिकी मतलब है जेनेटिक्स। ठीक है, फादर ऑफ जेनेटिक्स किसको कहा जाता है सर? इसका ऑप्शन सी ग्रेगर मेंडल है दोस्तों, जिनको अनुवांशिकी का जनक कहा जाता है। अरस्तु दोस्तों आपको मैंने बता रखा है, अरस्तु किस चीज़ के जनक है, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। ऐसे ही मैंने आपको दोस्तों लेवोजियर भी बता रखा है। ठीक है, आप लेवोजियर के बारे में भी बताइएगा ये किस चीज़ के जनक कहलाते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीन की ओर बढ़ते हैं। पौधों की पत्तियों की व्यवस्था को डैश कहा जाता है, मतलब कि क्या कहा जाता है? जो दोस्तों जो लीव्स होती हैं किसी भी पौधे पे जो पत्तियां लगती हैं नाम दिया गया, वो क्या नाम है दोस्तों? हमारे पास चार ऑप्शन है, फाइलोटैक्सिस, फोटोटैक्सिस, फाइटोटैक्सिस या फिर लीवोटैक्सिस। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए फाइलोटैक्सिस कहते हैं दोस्तों पौधों की पत्तियों की व्यवस्था को। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चार की ओर बढ़ते हैं। लोमड़ी का वैज्ञानिक नाम क्या है? मतलब कि साइंटिफिक नेम ऑफ फॉक्स क्या है हमारे पास? Canis lupus, Canis vulpes, Musca domestica या फिर बॉस इंडिकस। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी कैनिस वल्पेस। देखिए दोस्तों कैनिस ल्यूपस भी मैंने आपको बता रखा है, मस्का डोमेस्टिका भी बता रखा है और बॉस इंडिकस भी बता रखा है। ये तीनों किस किस के साइंटिफिक नेम है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच की ओर बढ़ते हैं। गोबर गैस का प्रमुख घटक क्या है? हमारे पास चार ऑप्शन, ब्यूटेन, प्रोपेन, मीथेन या फिर अमोनिया। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी मीथेन, मतलब कि सी एच फोर इसका जो होता है केमिकल फॉर्मूला यही होता है दोस्तों गोबर गैस का प्रमुख घटक। ठीक, क्वेश्चन नंबर छः है दोस्तों, एनेस्थेटिक्स के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है? हमारे पास चार ऑप्शन है, C H four, C O two, O two या फिर एन टू ओ। देखिए दोस्तों सबसे पहले आप समझिए ये एनेस्थेटिक्स का क्या मतलब है। एनेस्थेटिक्स का मतलब होता है दोस्तों एनेस्थीसिया से, मतलब कि जब भी आपको कोई भी ऑपरेशन करना होता है या फिर एक छोटा सा आप एग्जांपल ले लीजिए, आपके जब आप कभी भी दांत निकलवाने गए होंगे डॉक्टर के पास तो उन्होंने इंजेक्शन में भर के आपको एक सिरिंज से क्या लगाया होगा, इंजेक्शन लगाया होगा, जिससे आपका क्या हुआ कि जो मसूड़ा होता है वो सुन्न हो जाता है और दांत निकालते वक्त हमें दर्द की अनुभूति नहीं होती। दोस्तों वही होता है एनेस्थीसिया। और एनेस्थीसिया के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों? उसका सही आंसर जो है वो है ऑप्शन डी एन टू ओ, मतलब कि नाइट्रस ऑक्साइड, जिसको दोस्तों हम लाफिंग गैस भी कहते हैं। लाफिंग गैस कहने का मकसद ही ये है दोस्तों क्योंकि इससे हमें क्या होता है, दर्द का एहसास नहीं होता, दर्द की अनुभूति नहीं होती और हमारा कोई भी ऑपरेशन जो होता है वो आसानी से कर दिया जाता है डॉक्टर के द्वारा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सात की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से किस धातु का घनत्व सबसे कम है? हमारे पास चार ऑप्शन, लिथियम, गोल्ड, सिल्वर या फिर कॉपर। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए लिथियम, जिसका एटॉमिक नंबर होता है दोस्तों तीन। इसका ही डेंसिटी जो होती है दोस्तों सबसे कम होती है। क्वेश्चन नंबर आठ की ओर बढ़ते हैं।
ग्रेफाइट चट्टानों का रूपांतरण किस चट्टान में होता है? हमारे पास चार ऑप्शन दोस्तों, स्लेट, संगमरमर, क्वार्ट्जाइट या फिर नीस। देखिए दोस्तों, रूपांतरण का मतलब होता है दोस्तों मेटामॉर्फिक चट्टान होती है, जिस, जिसे हम कायांतरित चट्टान भी कहते हैं, ठीक है। तो ग्रेफाइट किसमें बदलती है दोस्तों? Under high pressure high temperature, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर, तापमान और बहुत ज़्यादा दबाव के कारण जो ग्रेफाइट चट्टानें होती हैं वो नीच चट्टान में परिवर्तित हो जाती हैं। क्वेश्चन नंबर नौ की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से किसे बाबूजी के नाम से जाना जाता था? हमारे पास चार ऑप्शन है, महात्मा गांधी, जयप्रकाश नारायण, बाल गंगाधर तिलक या फिर जगजीवन राम। इसका सही आंसर दोस्तों बाबूजी के नाम से जाना जाता था जगजीवन राम को, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दस की ओर बढ़ते हैं। ऑटम थू लाल लोक नृत्य किस राज्य से संबंधित है? हमारे पास चार ऑप्शन दोस्तों, उत्तराखंड, महाराष्ट्र, केरल या फिर हिमाचल प्रदेश। देखिए दोस्तों इसका सही answer option C Kerala. Kerala से रिलेटेड है दोस्तों ऑटम थुलाल और मोहिनी अट्टम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। रेल इंजन का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? हमारे पास चार option, James Watt, George Stephenson, Carl Benz फिर रॉन्टजन। इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन बी जॉर्ज स्टीफेंसन है दोस्तों, जिनको, जिन्होंने रेल का इंजन का आविष्कार किया था, ठीक है। जेम्स वाट दोस्तों अधिकतर लोग इसका आंसर जेम्स वाट लगाते हैं, लेकिन उन्होंने भाप के इंजन का आविष्कार किया था, ना कि रेल के इंजन का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह की ओर बढ़ते हैं। भारतीय संविधान के अनु, भारतीय संविधान में अनुच्छेद का प्रावधान किस देश से लिया गया? हमारे पास चार ऑप्शन है, जापान, दक्षिण अफ्रीका, आयरलैंड या फिर ऑस्ट्रेलिया। इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन ए जापान। दोस्तों आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है दक्षिण अफ्रीका से क्या लिया गया है, आयरलैंड से क्या लिया गया है और ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर बढ़ते हैं। शाहनामा पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? हमारे पास चार ऑप्शन, अबुल फजल, फिरदौसी, गुलबदन बेगम या फिर वी एस नायपॉल। इसका सही आंसर दोस्तों जो शाहनामा पुस्तक लिखी गई है वो लिखी गई है फिरदौसी के द्वारा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर बढ़ते हैं। विश्व में सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? हमारे पास चार ऑप्शन दोस्तों, हिंदी, इंग्लिश, फ्रेंच या फिर मंदारिन। इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन डी मंदारिन, जिसको दो, जिसको दोस्तों हम चाइनीज लैंग्वेज भी कह सकते हैं, ठीक है। चाइना में बोली जाती है दोस्तों मंदारिन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर बढ़ते हैं। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन बनी? हमारे पास चार option, Junko Tabei, Madame Curie, Margaret Thatcher या फिर अरुणिमा सिन्हा। इसका सही आंसर दोस्तों माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला बनी थी जुंको तैबई, जो कि जापान की है दोस्तों, और ये सोलह मई उन्नीस सौ पिछहत्तर को चढ़ी थी माउंट एवरेस्ट पर, ठीक है। दोस्तों अरुणिमा सिन्हा लिखा हुआ ये फर्स्ट वुमेन हैंडीकैप है, मतलब प्रथम महिला बनी है जिन्होंने माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई को पूर्ण किया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर बढ़ते हैं। अश्रु गैस का रासायनिक नाम क्या है? हमारे पास चार ऑप्शन है दोस्तों, साइनो एसिटिनोफिनोन, क्लोरिफ, क्लोरोफिन, एसिटोसाइनॉल या फिर क्लोरो एसिटोफिनोन। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी क्लोरो एसिटोफिनोन नाम है दोस्तों अश्रु गैस का, ठीक है। आपने देखा होगा दोस्तों जब कहीं भी दंगा भड़क जाता है तो वहाँ पे क्या करते हैं, जो भी हमारे रैपिड एक्शन फोर्सेस वगैरह होती हैं वो आंसू गैस के गोले का इस्तेमाल करती हैं। तो आंसू गैस का जो गोला होता है दोस्तों उसी का साइंटिफिक नेम या फिर रासायनिक नाम हम कहते हैं दोस्तों क्लोरोएसिटोफिनोन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है दोस्तों, कंप्यूटर के निर्देशों मतलब कि कंप्यूटर कमांड्स को क्रियान्वित मतलब कि एग्जीक्यूट करने की प्रक्रिया किसके द्वारा की जाती है, फिर कौन करता है? हमारे पास चार ऑप्शन है, Arithmetic unit, logic unit, control unit या फिर ए तथा बी दोनों। इसका सही आंसर दोस्तों जो कंप्यूटर कमांड्स को एग्जीक्यूट किया जाता है वो क्या है दोस्तों, अर्थमेटिक यूनिट और लॉजिक यूनिट दोनों के द्वारा। मतलब कि इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी ए तथा बी दोनों। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अठारह की ओर बढ़ते हैं। पेरिफेरल इक्विपमेंट का उदाहरण है, हमारे पास चार ऑप्शन दोस्तों, प्रिंटर, सीपीयू, माइक्रो प्रोसेसर या फिर यूपीएस। इसका सही आंसर है दोस्तों पेरिफेरल इक्विपमेंट का उदाहरण है प्रिंटर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर उन्नीस की ओर बढ़ते हैं। विजयनगर कर्नाटक का कौन सा जिला बना है? अभी दोस्तों हाल ही में विजयनगर जो है एक नया जिला बनाया गया है कर्नाटक में, और वो है दोस्तों इकतीसवां जिला, ठीक है, कर्नाटक का। क्वेश्चन नंबर बीस की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में विश्व शौचालय दिवस मतलब कि वर्ल्ड टॉयलेट डे कब मनाया गया? हमारे पास चार ऑप्शन है दोस्तों, सोलह नवंबर, सत्रह नवंबर, अठारह नवंबर या फिर उन्नीस नवंबर। इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन डी उन्नीस नवंबर को वर्ल्ड टॉयलेट डे मनाया गया। क्वेश्चन नंबर इक्कीस का आंसर दोस्तों आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है, कौन सा केमिकल आम को पकाने के काम आता है। ठीक है, कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था दोस्तों, वर्ष सत्रह सौ निन्यानवे में महाराजा सवाई प्रताप सिंह के द्वारा किस भारतीय स्मारक का निर्माण करवाया गया था? इसका आंसर है दोस्तों हवा महल। हवा महल का निर्माण करवाया गया था सत्रह सौ निन्यानवे में महाराजा सवाई प्रताप सिंह जी के द्वारा। ठीक है, ये महा-, ये कहाँ पे स्थित है दोस्तों? ये राजस्थान में स्थित है। और जो दोस्तों हवा महल है इसका डिजाइन जो दिया गया वो डिजाइन दिया गया था दोस्तों लालचंद उस्ताद जी के द्वारा। ठीक है, कल हमने आपसे जितने भी क्वेश्चन पूछे थे दोस्तों उसका सबसे बेहतरीन जो आंसर दिया गया है वो विचिन भारद्वाज जी के द्वारा दिया गया। आप देखिए दोस्तों इन्होंने कैसे अपने आंसर को मेंटेन किया हुआ है। आप भी अपने आंसर को दोस्तों इसी तरह लिखने का प्रयास करें। ठीक है, आज की वीडियो यहीं पर समाप्त होती है दोस्तों। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा, हमें आपकी कमेंट का इंतजार रहेगा। चलिए दोस्तों विदा लेते हैं, अब आपसे मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching guys, जय हिंद जय भारत।